के लिए करते हैं अभी तक हमने केस क्या देखा था हमने कि अगर कोई assets मतलब stock को convert कर देता है अगला point देखिए कि समझिएगा माल लेते हैं आपका घर है कि अगर को कि और कि इस घर पर कि आपने खरीदा था कि एक चार दो हजार एक में एक गवर्मेंट का प्रोजेक्ट आया और उन्होंने decide किया कि हम जहां पे आपका घर है इसके उपर से यहां पे सेम ठीक हमें मेट्रो का कंस्ट्रक्शन काम करवाना है यहां से मेट्रो जाएगा जब आपने मेट्रो का आया तो मेट्रो के आने के बाद फिर आपको यहां से यह घर हटाना पड़ेगा हटाना मतलब इन्दा सेंस वह जगह ही छोड़ना पड़ेगा गवर्मेंट ने आपको बोला कि भईया आप अपने जगमेंट को छोड़ दीजिए हम आपको पेड करेंगे पैसा और पेड क्या करेंगे कंपनसेशन पेड करने वाले हम कंपनसेशन सर कंपनसेशन पेड करेंगे आप अपने पेपर्स लिया यह और उसको दिखा देते हैं कितने का पेड होगा तो सर अगर मैं कंपनसेशन की पेपर की बात करूँ हम हमेशा पेपर के अंदर जो प्रॉपटी खरीदते हैं उसका वेल्यू क्या दिखाते कम जादा मैंने 20 लाख रुपए का घर घर खरीदा तो मैं पेपर पे 20 लाख मेंशन नहीं करता उसके पीछे क्यापिटल गेन ही कारण है क्योंकि अगर मैंने 20 लाख मेंशन किया इसमें तो जो सेलर है वो बोलेगा भीया मुझे तो फिर क्यापिटल गेन देना पड़ेगा उन्हें मैं पेपर तो नाम करी रहा हूं इस पर आप दो लाख रुपए लिख दीजिए और बाकी का पैसा 18 लाख आप कैश दीजिए तो सबसे ज्यादा प्रॉपर्टी के अंदर कभी भी चेक के थ्रूँ वही ट्रांजेक्शन होता है या बैंक के थ्रूँ वही ट्रांजेक्शन करना होता है विच्वर मेंशन ओन दा पीपर बाकी सारा कैश होता है कि गवर्मेंट ने पेपर लीकि आइए हम आपको आपका कंपनस्टेशन दे देते हैं तो इन्होंने पीपर निकाला और पीपर पे मेंशन था दो लाख और इन्होंने इस टाइम पे खरीदा था पचास लाग का और पीपर मेंशन कितना करवाया या पांच लाग कर लेते हैं क्योंकि इंडेक्शेशन भी करना होगा अब बात यह हुई गवर्मेंट ने बोला कि भाई हम तेरे पेपर पर तो दो लाख रुपए दो लाख तो नहीं देंगे तुझे थोड़ा ज्यादा देंगा चिंता मत कर और यह कहानी है 14 2019 को मेट्रो जारी इसके घर के आगे से गवर्मेंट ने बोला हम तेरे को पेमेंट देंगे लेकिन चिंता मत कर तुझे हम ठीक ठाक पैसे दे देंगे यहां से खाली तो करना ही पड़ेगा और गवर्मेंट ने उस दिन किसे डी said किया fair market value उसदिन का अतप पता किया और बोला चल ठीक भाई इस मधत की कीमत 15 लाग रुपा है से अब आप समस्ष सकते हो 15 लाग कंतलाव लेकिन इस मधान का एक्च्ट्रीन कीमत है एक्चुल मतलब कैसे हम एक्चुल कैसे पता करते हैं हमारे पडोस वाले ने जितने का बेच दी हम भी अंदाजा लगा लेते हैं हमारे भी की का आपको कैसे पता चलता है कि मकान की कीमत ही हो गया आपकी गली में किसी ने बेच दिया आपके स्ट्रीट में बेच दिया आपके साथ वाला मकान है पांच करोड कर विग गया आपको अंदाजा लग गया मेरा भी कितने का है अगर उससे पहले तो और ज्यादा अंदाजा हो गया उससे तो पहले ही है इसके तो यह दस लाग फालतु ही मिलेगे तो आसपड़ो उसका अंदाजा उसने पहले से लगा रखा थ गवर्मेंट ने क्या दिया 15 लाग अब यहां पर दो कंडिशन हो सकता है या तो यह पर सन चुपचा पैसे ले लेगा और चला जाएगा पहले तो हम यह देखते हैं कि चुपचा पैसे लेके चला गया यह तो अगर यह चुपचा पैसे लेके चला जाता है कि तो गवर्मेंट इसको 15 लाक रुपए जो है तो अगर वो किस्तों में देता है या तो उसे लमसम मिलेगा या तो इंस्टॉल्मेंट में मिलेगा अगर उसे लमसम मिलता है तो बड़ी सीरी सी बात है कैपिटल गीन कैसे निकाला जाएगा अगर लमसम मिला तो मैं थोड़ा सा अमाउंट जो कॉस्त अफ एक्यूजिशन है ना खरीदा था उसका मैं घटाना चाहूंगा ताकि मैं चाहता हूं कि मेरा पॉजिटिव आई यह तो इसलिए इसको मैं पचास अजार कर देता हूं ठीक है तो इसका सेल कंसिडरेशन सबसे पहले कितना होगा सेल्स कितना माना जाएगा जितने का गवर्मेंट ने गवर्मेंट ने जो पैसा दिया वो एक चाहर दो हजार इक्यस में दिया माइनस कर दे देंगे कॉस्ट ओफ एक्यूजिशन सर पचास अजार डिवाइड़ वाई हमें कब खरीदा था एक में तो एक का फैस्ट आब फैस्ट निकाल लेंग हा दो एक लाग अर सर इसका आगया कापिटल गल तेरा लाग और अब मजे की बात देखो एक तो इसको घरते निकाल दिया अब तेरा लाग पच्पन हजार पर इससे 20% सरकार बोलीगी अब टेक्स लाओ यह क्यापिटल गेन तो क्यापिटल गेन है और इस पर जो भी मोटा मोटा बन जाएगा तेरा लाग पर लगबग दो लाग साथ हजार रुपए दो लाग इकतर हजार रुपए वो लेगा वो ठीक है चला गया आपका घर लेकिन इस पर आपको टेक्स देना पड़ेगा अगर टेक्स नहीं दोगे तो जेल भी जाना पड़ेगा एक तो इस बिचारे को कम कम पंपंसेशन मिला उपर से टेक्स भी देना पड़ेगा ठीक है सर ये कॉम्प्यूटेशन तयार कब होगा सर ये होगा 2021 और 22 में कैलकुलेशन करेंगे लेखिन बेस मानेंगे 2009 को तो देना पड़ेगा कोई चारा नहीं है पहले पॉइंट का लेकिन में भी पॉसिबल है कि आपको बोले कि अभी भी पकड़ो आप 50,000 रुपए अभी पकड़ो 50,000 रुपए बाकी के आपको 14,50,000 हम देंगे बाकी के 14,50,000 आपको दिये जाएंगे सवाल आए सर कब दोगे बोला जैसे जैसे गवर्मेंट की पॉलिसी है जैसे जैसे होगा हम आपको देते जाएंगे चिंता मत करिए तो अब कुश्चन माँ का आता है सर इसे पैसे तो मिल गए कितने मिले अब कैपिटल गेन कब कैलकुलेट करेगा यह सरकार को कैपिटल गेन का पैसे कब देगा अभी देना पड़ेगा या जब सारे पैसे मिल जाएंगे और सारा पैसा जो इसको मिला ना अभी मिल गया यह यह मिला हमें एक चार को एक चार को हूँ ढू arqu कि जबड़ा है तो आप सवाल आता है इसका भी हमें आपको टेक्स देगा यह 2021 में देगा यह दो हजार गवर्मेंट कहता है जिस दिन फर्स इंस्टॉल्मेंट आपको पर देखा यह पूरे के कॉर्डिंग यह पर थोड़ा सा यह लग रहा है आपको पता चल रहा है तो मैं खुद मानता हूं कि यह थोड़ा सा प्रोविजन कैसा बन गया अपका थोड़ासा फेवर में नहीं है थोड़ा के बहुत अब विचारे को दो लाग सत्तर हजार उपर टेक्स देना है, पचास हजार तुमने दिये है, यानि दो लाग बीस हजार पहले कर जा ले, मकान भी गया, लोन भी हो गया, भ्याज भी जा रहा है, कुछ भिला भी नहीं, तो बोला गया आपको उस दिन पेमेंट देना होगा, जिस दिन आपकी सब्सक्राइब जाएगा, सर्क ऐसा होगा, बिलकुल सेम, कोई फरक नहीं है, कैल्कुलेशन तो यह रहेगा, लेकिन टेक्स पेमेंट की बात करें, तो जिस दिन फस इंस्टरालमेंट रिसीव हो जाता है, उस दिन उसको कितना टेक्स देना होगा, सर, पूरा, टूटल, उ यहां तक समझ में हैं यहां तक कहानी समझ में आ रही है आपको सर यह तब थी बात कि जब यह चुपचाप पैसे ले लेता सरीफ आदमी है अब भाई इसका मकान यहां से हटा रहे हैं पंद्र लाख दे रहे हैं हम अब मामला जाने के बाद फिर थास तरीका लगो जाता है तो ऐसे सिचुँएशन को बोलते हैं कि जगड़ा हो गया normal language में और थोड़ा सा income text के language में एक बहुत अच्छा word यूज़ करते है, dispute तो ऐसा लगे गाने कि बहुत ज़्यादा कुछ हुआ है, dispute हुआ है, छोटी सी बात लग रही है, हल्का थोड़ा सा word रखाए है, dispute हो गया जज ने बुलाया इसको, कि भाई क्यों लड़ाई जगड़ा है, किस बात का dispute है, उसने बोला, sir, मेरा घर गया, हमारा बहुत पुराना घर था, यह घर चला गया, और इसका market value एक करोड़ रुपे का है, और यह मुझे 15 लाग दिन इप्टा रहे हैं, तो ऐसा तो हो नहीं सकता, मुझे काईदे से मिलना चाहिए कितना, एक करोड़ रुपे, अब income tax और यह SSC के बीच में लड़ाई चल रही है, तो जज यहाँ पे एक order पास कर देगा, भाईया इस property की दोबारा से valuation कराओ, जज एक अपना बंदा भेजेगा, जो कि expert होगा, valuation करने में, जो उस property का, क्योंकि एक course भी होता है, valuer का, आप देखोगे, तो एक course होता है, जो कि हर चीज का valuation करता है, special course होता है इन सभी चीजों का, तो वो judge भेजेगा, कि भाई जाओ, आप expert हो इन काम में, तो जाइए उस property की valuation निकाली है, पहला question raise होता है, कि सार इसको tax कब देना होगा, लडाई जगड़ा हो रहा है, तो क्या अभी, जो किस मिल गया, इसको tax भरना होगा, या नहीं भरना होगा, लडाई जगड़ा हो चुका है, तो judge बोलेगा, भाईया, जो पहले इसने decide कर दिया, जो पैसा ल कीरी हो, सामने वाला, वो चीज़ तो पहले judge के पास deposit करिए, यानि इसने बोला 15 लाख मिल गया है, गवर्मेंट ने बोला मैंने 15 लाख दे दिये, judge ने बोले भाई 15 पर टेक्स भर पहले तू, यानि ये वाली कहानी तो हो चुकी होगी, भरना पड़ेगा, अब dispute के बाद, कूट का फैसला, आपको पता ही है, तारीख पे तारीख, होसकता है 10 साल बाद आए, भोसकता है 20 साल बाद आए, अब यहाँ दो फैसले हो सकते हैं, हो सकता है कि Income Tax Department जीट जाए, और हो सकता है कि SSC जीट जाए, अगर Income Tax Department जीत जाता है, तो 15 लाख ही देगा उससे जदा, अगर income tax department नहीं जीता, जीता है SSC, तो income tax department को उसको पैसे देने पड़ेंगे, इसने अपना demand रख दिया, कि सर एक करोट रुपए की मेरी property है, अब valuer आया, valuer ने इसका detained निकाला तो इसकी actual 80 lakh बनी, 80 lakh का बना, अब 80 lakh का payment जो है, वो 2030 में हुआ, 2030 के अंदर 80 lakh रुपए बना, तो 80 lakh उसे payment नहीं होगा, 15 तो पहले ले चुका है, बाकी 65 lakh जज एक law और rule पास करेगा, कि भाईया, इसे बाकी के 65 lakh दीजिए, और plus interest भी दीजिए, क्या देना होगा, plus, जितने time delay हुआ है, interest देना होगा, जो भी whatever rate है, 1% मिलता है, 0.5% मिलता है, उसके एसाब से आपको ब्याज भी देना होगा, अब सर इसको 65 lakh रुपे मिल गए, कब मिला है 2000, और interest भी मिला है, माल लेते हैं, टूटल मिला के, इसको 70 lakh के असपास मिल चुका है, अब जब 65 lakh मिला है 2030 में, है तो property का पैसा, क्या इसके उपर capital gain लगना चाहिए, नहीं लगना चाहिए, धगिएगा capital gain, लेकिन जब हम पहुँच जाएंगे उस situation में, तो सेल आ जाएगा हमारा अब पहला कुश्चन आता है सर 65 लाग के 70 लाग को कुश्चन मार्क है 65 लाग या कितना ले बताए फिर पांच लाग है है हैं ट्रस भी मिला ना तो यह सेल देखो टूटल डिटर्माइन हुआ था कितना सर टूटल जो गुवर्मेंट ने डिटर्माइन किया था 80 में से 15 वो पहले हजम कर चुगा है अब और उसे मिले 65 प्लस 20 यानि टूटल 70 मिले तो अब सेल में कितना माने 65 लाग मैंने लिख दिया था पहले इसलिए बता दिया ठीक है सेल में कितना लिखा था 65 लाग अब माइनस में करेंगे कॉस्ट आफ एक्यूजिशन बताइए कॉस्ट आफ एक्यूजिशन कितना आएगा कॉस्ट आफ एक्यूजिशन कितना आना चाहिए एक करोड नहीं लिख दे कॉस्ट आफ एक्यूजिशन कितना आना चाहिए सर कॉस्ट आफ एक्यूजिशन सर एक घर का कॉस्ट आफ एक्यूजिशन का बेनिफिट ले चुके हो ना पहले ही तो एक ही चीज को कितनी बार माइनस करोगे आप बार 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 माइनस नहीं कर सकते तो सर यहाँ पे capital gain जो आएगा 65 लाग आएगा और इस 65 लाग पे इसको text देना पड़ेगा अब बात रहेंगे 5 लाग का सर यह 5 लाग रुपे जो इसको मिले हैं interest इस interest पे text नहीं देगा बिल्कुल यह text देगा और इसको जो 65 लाग रुपे मिला है न एक्स्ट्रा इसको बोलते enhance compensation इसको बोला जाता है enhance compensation enhance compensation देखो law के अंदर ना मैं अगर simple सी बात करूँ ना law है असान लेकिन उसको अगर पहले आपको नॉर्मल बोल चाल में बता दिया जाए और फिर उस टेक्निकल वर्ड को बता दिया जो यह तो पता ही था हमें लेकिन मैं directly starting से ही बोलू enhance compensation मिलेगा enhance compensation मिलेगा तो फिर समझाए क्या मिलेगा थोड़ा सा वो difficult हो जाए तो enhance compensation तो बोला गया enhance compensation पर हमें interest भी मिल रहा है जो यह interest मिलेगा इसको बोला taxable इसको भी करेंगा ऐसा नहीं income tax वा लोग बोलते है कि इसको भी taxable करेंगे क्या other source में जाके लेकिन other source में जाके पूरा taxable नहीं होता वहां 50% का हमें relaxation मिल जाता है capital gain का part नहीं है यह किसका part चला जाता है हमारा other source का लेकिन जो एससी है वो ढीट है वो जजस से भी लड़ गया कि बोला भाईया नहीं एक करोड़ी है आपने मेरे एससी बीस लाक रुपे तो और दिलवाओ तो आपने कभी सुना है कि जज ने जो फैसला सुना दिया तो वो फैसला बदल भी सकता है यानि आपके पास court के बड़े सारे division दिये हैं लेकिन income tax में ऐसा नहीं होता है income tax में direct court में नहीं चले जाओगे income tax के court के भी दाइरे हैं सबसे पहले जाता है income tax officer IT योजिसे बोलते हैं उसके बाद जाता है income tax commissioner के पास commissioner के पास जाता है आपका tribunal के पाश पर श Minil के बाद फिर clairement के पास मतलब के company कह रहा हूं इसके बाद जाता है फिर आपका okay court में जाता है court में भी फिर आता है district court आता है कि अलग-अलग कोट है तो उस तरीगे चलता है तो हमें मैं लौ तो नहीं हम अभी वो तो नहीं पढ़ रहे हैं कोट का तो इस हिसाब से चलता है अगर इसने कोट कि बहुत सारी मूविस में भी देखा है वे जस तो बोलता है हमने फैसला सुना दिया तुम्हें मजा नहीं आ रहा तो आगे अपील कर लो तो अब इसके पास ऑप्शन होता है कि यह आगे और इसको कंपंसेशन के लिए अपलाई कर सकता है जैसा ही यह कंपंसेशन के लिए अपलाई करेगा फिर जीत गया तो उसको बीस लाग रुपए और मिलेंगे उस बीस लाग पर सेम कैलकुलेशन जाएगा और उस पर जो इंटरस मिलेगा उस इंटरस पर भी सेम कैलकुलेशन तो हमारा concept जो है ये basically मैंने उपर concept डाला नहीं, concept है हमारा कि government जब आपका property compulsory acquire कर ले, सर एक बात मैंने को याद आ रहा है, मैंने कहीं और भी इस बात का discussion किया है, compulsory acquisition by the government, 54, वहाँ पे factory था, यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, ठीक है न, अगर यहाँ पे फिर आप दुबारा चलो आपके साथ ये घटना घट गए अपने सब कुछ करा, आपने फटा फट जो पैसे मिले, एक मकान भी खरीद लिया, तो क्या आपको exemption मिलेगा, जी हाँ, मिलेगा, 54 का मिलेगा, आपका घर गया है न, आपने घर खरीद लिया, तो क्या मिल जाएगा, आपने क्या करा, बॉंड में डाल दिया, तो 54, EC का, आपको मिल जाएगा, आपने क्या करा, अधर कोई, ज लिए लो तो वहां पर आपको एक्जम्शन मिल जाएगा 54 के अंदर तो यह था हमारा compulsory acquisition बताईए इसमें कोई डाउट को मैं कोई डाउट है कोई डाउट इसमें क्लियर रहे आपकी किताब में आपने पढ़ना भी है देखो मैं तो सिर्फ क्या बताता हूं इसके अंदर की बाते हैं वैसे हाला कि इससे related questions मैंने यहां कर दिया हिंट में आप यह चीजे अपने किताब के अंदर पेज नंबर 45 5 है इसका section 45 मैं सेक्शन पर ज्यादा जोर नहीं डालता क्योंकि बच्चे ना उसको फिर परिशान हो जाते हैं वहीं मैं ढूंड राओं 45 5 है किदर और तो मिल गया यह रहा capital gain by way of compulsory acquisition पेज नंबर 265 और जो मैंने चार्ट बना रखा है और वहां भी mention किया हुआ है आप देखिए उसमें है 10 यह पीछे से start है इसमें मैंने mention किया हुआ है 5 में capital gain compulsory acquisition आपका initial compensation और enhanced compensation दोनों बात करिए initial compensation में date of acquisition होगा date of compulsory acquisition होगा holding वो माना जाएगा इसके बाद आपका यहां पे full value of consideration कैसे calculate होगा और यहां पे cost of improvement या cost of acquisition में आपने क्या रख दिया निल रख दिया है आपका year taxability यहां पे लिखा हुआ है और note no.3 भी इसके लिए पढ़ लिए के लिजिए कि any compensation receive interim court, tribunal and authority shall be taxable the final order of the court, tribunal of the authority made तो कुछ बाते मैंने extra भी बताई है चार्ट को मैं एक बार पूरा खतम हो जाए ना सारा का सारा तो मैं एक बार में चार्ट समझा दूँगा किताब में आपको मिल जाएगा 17.13 पेज नंबर 265 पे ग्रीस आहुजा की बुक है तो यहां पे गीबा ने वेयर, capital assets, सारी बाते जो मैंने कहा है enhance compensation dispute पूरा जाकर डेड़ पेज में एक सवा पेज में आपका ये उन्होंने समझाया हुआ है जिसे आप पढ़ोगे तो बहुत easily समझ में आएगा और मैं हर बच्चों को कहूंगा जैसे मैं चीजे समझा देता हूँ मैंने किताब इसलिए बोला कि भीया किताब लो हर चीज शॉटकट पर भागोगे ने नमबर नहीं आएंगे मैंने चार्ट एक पेज में मैंने खतम कर दिया इसको जो चीज मैं इतनी देर से बोल रहा हूँ चार्ट में एक पेज से लेकिन एक्जाम में आ जाए कि explain the enhanced compensation 54 subsection 5 तब आपको चार्ट नहीं बनाना इसलिए you have to read जो provision मैं बना दूँ उसको आप ध्यान से read कर लिजिए मेरे बताने के बाद जब उसको आप read करेंगे तो आपको पढ़ने में दिक्कत नहीं आएगा और आप चीजों को coordinate कर पाऊगे दिमाग से कि हां सर ने भी ये बोला थ इसके हिसाब से सब चीजे लिखी है ठीक है ऐसा है तो एक आपको लिखने का वे भी पता चल जाएगा चलिए अगला कॉंसर्ट देखते हैं अच्छा ही कि एक और पॉइंट एडमीशन ओफ पार्टनर सर एडमीशन ओफ पार्टनर सर एडमीशन ओफ पार्टनर ये तो बारवी क्लास में था अब यहां पे अडमीशन ओफ पार्टनर का क्या है रोल हुआ ये एक वेक्ति और एक फरम है ध्यान से समझेगा एक वेक्ति और एक यहां पे पहले से दो वेक्ति है A और B और एक C पार्टनर इसमें जोइन होना चाहता है तो आप सभी को पता होगा कि जब भी कोई पार्टनर आता है तो अपने साथ कैपिटल ले के आएगा अब कैपिटल में ये कभी भी नहीं कहा गया कि मोनेटरी होना चाहिए वेदर मोनेटरी हो सकता है और नोन मोनेटरी भी हो सकता है अब A और B ने डिमांड करा कि भाईया C तू अपने घर से जा capital लेकिया या C ने बोला हमारे पास तो कुछ नहीं है लेकिन हाँ हमारे पूरवज हमारे parents ने गोल्ड रखा हुआ है और इसका काम पार्टनर वो जोल्री का है ठीक है न जोल्री का काम है तो कहता है कि हमारे पास जो है वो गोल्ड रखा हुआ है तो मैं गोल्ड लेके आ सकता हूँ कितिना आपका बनता है payment तो उसने बोला कि सर जो payment है ना आपको capital लेके आना है वो लेके आना है 20 लाक रुपए अब cash लिया हो तो capital gain का कोई मतलब भी नहीं बनता अब बोला इसने मेरे पास क्या है gold है इसके पास जो gold था ये gold इसने खरीदा था 1-4-2021 में इसके parents ने खरीदा था कितने का खरीदा था सर 2 लाक का या इस्टम तो सस्ता था काफी 2021 गलत लिख दिया 2001 करना है मुझे सर खरीदा था 20 लाक रुपए उसका price है अब इसने partnership firm में admission ले लिया partnership firm में 142,021 तो इसका मतलब इसने अपने assets को as a capital contribute कर दिया कहां पर firm में कर दिया as a capital contribute इसका capital कितना मिल रहा है इसको 20 लाक इसका capital क्या था अब जब firm balance sheet बनाएगा अब जब firm balance sheet बनाएगा तो balance sheet के अंदर a भी होगा b भी होगा और c का capital कितना होगा लेकिन इसका fair market value एक चार को value ये था जिस दिन इसने gold दिया इसके हिसाप से था वो इसके हिसाप से लेकिन actual अब sir gold दिया है तो capital थोड़ी होगा इधर assets भी आएगा न गोल्ड में assets में भी तो आएगा जब कभी भी capital लेके आते हैं double entry याद करो cash देते हैं तो हमारा capital में भी आता है और साथ के साथ cash में भी जो आजाता है तो gold दिया है तो यहां भी आएगा इसने इस gold को यहां पर record किया firm ने partnership firm ने 25 लाख का capital कितने का 20 लाख record कितने का हुआ confuser नहीं पर बताए यह sale consideration क्या लिया जाएगा इसपा जिए यह कौन्सिटरेशन क्या लिया जाएगा बीस लाग या पच्चेस लाग बीस या पच्चेस बीस या पच्चेस तो यहाँ पे लौ कहता है सर आपने कैपिटल कितना भी कॉंट्रीब्यूट किया हो उससे हमें लेना देना नहीं है जो भी बैलेंशीट के अंदर फेयर मार्केट वेल्यू वो रिकॉर्ड करेगा एसेट्स का वो सेल कंसीड्रेशन ओगा इस हो इस इन केसिस को स्पेशल केसिस मैं इसलिए बोल देता हूं क्योंकि यहां पर कभी सेल लेने में कंफ्यूजन हो जाता है क्या लेना है। और कई बार कउस्ट vibration懂 हो जाता है कॉंसा इंडिक्षेशन लेना है तो यहां पर क्या लिया जाएगा आपका 25 लाक लिया जाएगा और माइनस कॉस्ट ऑफ एकुजेशन क्या होगा सर सर वही होगा बीस हजार और मल्टिप्लाइबाइबाइब किस दिन वह इसके अंदर क्यापिटल ले क्या है दो अब इस लाक चाहतिश शेसो टेक्स दे देगा समझ मैं तो अगर एडमीशन का केस हुआ तो इस तरीके से हमारा ट्रीट्मेंट करना है कि जो बैलेंस शीट के अंदर वैल्यू रिकॉर्ड किया गया है उस बैलेंस शीट के वैल्यू को हमें सेल कंसीडर कंसीडर करना है ना कि डिजॉलिशन भी करी लेते हैं अब कि अ कि अ कि अ कि डिजॉलिशन भी करी लेते हैं एक्स वाई और जेड़ तीन पार्टनर है तीनों ने बोरा फर्म को डिजॉल्व करो अब फर्म जब डिजॉल्व होता है तो फर्म अब अपने अपने एसेट्स को बेचेगी तो यानि अब जो क्यापटल गेन कैलकुलेट होगा वो पॉइंट ओफ व्यू फर्म के हिसाब से होगा क्योंकि ये अब बेच रहा है असेट्स को तो इस पर भी कैपटल गेन लगेगा पहले तो इसने बेचा था तो ये अब यहां पर दो कंडिशन हो सकता है मान लेते हैं लेंड बिल्डिंग पचास लाक और एफमवी फाइफ सी आर एफमवी फाइफ सी आर मतलब मार्केट वेल्यू पांच करोड का है पार्टनर ने बोला भाई ये एसेट्स मेर को दे दो अब पार्टनर है पर नेगोशेशन होगा नहीं होगा होगा वो तो भाई उसी का फाम है उसकेसाफ से चला सकता है लेकिन पार्टनर ने बोला ये एसेट्स मुझे दे दो ये एसेट्स मुझे दे दो और इस बिल्डिंग को जो खरीदा गया था ना वो खरीदा गया था 1420001 में मैं इसलिए एक्जामपल ले रहा हूं थोड़ा सा असान पड़ेगा कितने खरीदा गया था सर पाँच पचास लाग का पचास नहीं पाँच लाग कर देते हैं है कि अबिशक के लिए आपको कैपटल के निकालना मैं और पार्टनर ने वह आपने इसक को अपने लाग किए has पॉसिबल होसकता है या फिर उसने डेल यह पॉसिबल हो सकते है अब बारी आतीस क्या हो और किशन क्या हुगा सर सेल कंसिडरेशन क्या होगा सर यह सारे लौ ना आप लोगों ने बनवाए है टेक्स चोरी करकर के प्रोविजन बनते गए लोग बाग क्या करते थे क्यापिटल गिन निकालना है एक काम कर तू मुझे ऐसे दे मैं 25,000 में ले लेता हूं अब गवर्मेंट पूछेगा तो ब जमाग चला सकते हैं तो वह क्या करते हैं जैसे जैसे देखो लौ जो इतनी मोटी पहले किताब जो बनी होगी कानून की मेरे हिसाब से जब बहुत स्टार्टिंग रहा होगा क्योंकि इंडिया का जो अगर देखा जा हिस्ट्री तो बहुत पुरानी है तो पहले कानून था प्रकार नहीं कि तो आपके दिमाग का कमाल है जो आप चलाते रहते हो उसको रोकने के लिए सरकार ने क्या बना दिया लौ बना दिया सीधी सी बात है तो पहले यह सारे सेक्षन नहीं हुआ करते थे लेकिन वह सेक्षन दीरे-दीरे मैं बता रहा हूं ऐसे करते थे लोग बाग जिसके वैसे यह इंटर्ड्यूस किया गया है तो सर यहां पर सेल कंसिडरेशन क्या हमारे पास option available ऐसांतर लाग हमारे पास option available है 50 लाग हमारे पास option अविलिबल है 5 करोड को कि भीर है बताइए अब बच्चे कह रहे हैं सर सत्तर लाग माल लोग यह 5,000 में ले लेता यह मतलब कि इस प्रोपर्टी को यह 5000 में ले लेता तो कितना लेते 5000 ले लेते यहाँ पर टेक्स की चोरी होने के संभावना है यहाँ पर टेक्स की चोरी होने की क्या है संभावना जादा है तो हमेशा याद रखना जहां पर टेक्स की समबद्द, जहां टेक्स चोरी किया जाता है, वहां पर गौर्णमेंट रूल इस्ट्रिक्ट बनाता है, मैं सीधी सी बात करता हूं, नोट बंदी, नोट बंदी में बोला गया कि भीया, अगर आपके घर पे ब्लैक मनी मिला, तो 30 परसंट टेक्स नहीं लेंगे, 120 परसंट लेंगे, पढ़ ले ना, यह अमेंडमेंट आया था मोश टाइम पे, पहले था कि भाईया, जिसके घर पे ब्लैक मनी मिलता है, 40 से 45 परसंट के बीच में दीजिए, फ्री आप आराम से गूमिये, तो लोगों ने सोचा था है, यार नोटी बदल गए, बैंक जा रहे है, धक्के खारे, 50 परसंट तो बचेंगा, 200 करोर कोई बात नहीं, गौर्मेंट ने दो दिन में एक अमेंडमेंट लेके आई, मेजरिटी बुलाया, पारलियमेंट के अंदर, बोला भी फटा फटा इसको राश्टपती से साइन कराओ, ब उन से हम 120% टेक्स वसूले हुए, तभी आपने सुना भी होगा, वैसे मैंने तो देखा नहीं, लेकिन सुनने को आया था कि यहाँ पर नोट फैक दिये, उसने जला दिये, तो ऐसा कुछ सुनने में है, बाकि हाला कि देखा नहीं, देखा होता तो रख लेते हैं, ठीक है न बस सुनी सुना ही बाते हैं, जो कि सुना है मैंने और आप लोगों ने भी सुना होगा, तो बड़ी सीधी सी बात है, तो गौवर्मेंट यहाँ पर बड़ा स्ट्रिक्ट रूल बनाता है, गौवर्मेंट नहीं बोला भाया तू यहाँ पर टेक्स्चोरी करेगा, हम लेंग हमारा तो टेक्स पर मारा गया, पार्टनर आप आपस में सेटिंग कर लो आपस में पार्टनर से, हमारा तो चली गया टेक्स, इसलिए हम ऐसा कानूर बनाएंगे जो कि थोड़ा सा जैन्वेन भी लगे और आप बच्चोरी नहीं करने देंगे, टेक्स बोला एफम भी लें इसलिए, पन्दरा लाख, बाकी पर टेक्स, बाकी पर टेक्स, चार करोड, चौरासी लाख, और सर, मैंने अभी वैसे मार्जनल रिलीव और सर्चार्ज कराया नहीं है, जब एक पचास लाख रुपे जब इंकम कमा लेती हो, तो आपको 10% और एक्स्ट्रा देना पड़ता सरकार को क्योंकि आप गौर्मेंट आपको अमीर मान लेती है उस टाइम पर एक्स्ट्रा जितना भी इंकम है उसका दस परसेंट और देना पड़ता है कि आप कोंट्रिब्यूट करिए आप बहुत पैसा कमा रहे हैं और जब एक करोड हो जाता है तो आपको थोड़ा सा और प पचास परसेंट टेक्स सरकार को देना पड़ता है अगर आपने दो करोड रुपे कमाया तो एक करोड़ क्या करो फिर वह उसका जैसे वी यूटिलाइज करना हो वह अपने हिसाब से कर लें ठीक है तो यहाँ पर यह पर यह प्रोविजन था कैपिटल गेन इसके उपर दे देखा था सारें सबस्क्राइब लग गया उसके बाद देखा था इसटाओक को लग लूइंट पर स्बाफिट एक पर यह पर प्रोविजयugen रहाते हैं जैसे आपने equity share को preferent share में convert कर दिया मतलब shares वाले conversion वाले part रह जाएंगे जिसको भी देखेंगे उसका fair market विलिए बाकी मोटा मोटा देखा जो खतम हो जाए दिखाई एक बार मैंने चार्ट में बना रखा एक जगही सर यहां पर क्या क्या प्रोविजन्स है देखो 45 वन तो जर्नल ह इसके बाद कहता है capital gain in case of receive insurance company damages मिल हो गया capital gain conversion stock यह भी कर लिया capital gain transfer of depository which beneficial interest ठीक है depository में हमने transfer किया भी नहीं कराई है capital gain on transfer of member कोई भी assets AOP BOI contribution तो यह कर लिया जो हमारा 45-3 है यह as a admission था मैं चार्ट बाद में दिखा दूँँ आपको मैं अभी अपना खुद पहले देख लू capital gain on the transfer of capital as a way of distribution of the dissolution भी कर लिया हमने इसके बाद compulsory acquisition भी कर लिया इसके बाद है capital gain distribution assets company's liquidation यह partnership का था एक company के liquidation पे भी थोड़ा सा अलग provision होता है वो भी हम देख लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है इसको खतम करने के बाद हमारे 3-4 section छोटे-छोटे से रह जाते हैं section 50 रह ज पर एक stamp duty valuation officer होता है यहां पर भी नया section इंट्रीउस हुआ है तो उसके according आपका complete हो जाएगा तो कल की भी class में रख रहा हूं कल की class कितने बज़े है सर सुबह साथ बज़े आईगे और कल सुबह साथ बज़े हम यह